दोस्तों आयूरवेदा होम केर में अब तक आप देखते आ रहे हैं हर बिमारी के लिए आसान और असलदार घरी लूप चार आज भी हम आप के लिए कुछ ऐसे ही नुस्खे लेकर आए हैं तो स्वागत है आपका एक बार फिर से आयूरवेदा होम केर में आमतोर पर हम सब ही दिन भर तो अपनी त्वचा की देख भाल कर लेते हैं घर, दफ्तर के काम और दिन भर की भाग दोड़ के बाद जब सोने का मौका मिलता है तब दिल करता है कि सिथे बेट पर कूच जाएं लेकिन अगर आपको अपनी खूबसूरती कायम रखनी है तो सोने से पहले आपको साथ छोटे से उपाई करने होंगे जिन्हें सोने से पहले करके आप निखरी जवान तवचा पा सकते हैं तो चलिए जानते हैं कौन से हैं ये उपाई सबसे पहला मेकप को हटाएं सोने से पहले अच्छे क्लिंजिंग मिल्क से मेकप जरूर हटाएं क्यूंकि अगर आप ऐसा नहीं करेंगी तो आपकी स्किन सांस नहीं ले पाएगी लिहाजा आपके चहरे पर कई दाग धबबे, पिंपल और आकने नजर आने लगेंगे दूसरा चहरे की मसाज करें अगर आपको लगता है कि आपकी तवचा बे जान नजर आने लगी है तो रोज रात को अपने हाथों से चहरे की अच्छी तरह से मसाज करें ऐसा करने से blood circulation बढ़ता है और तवचा में निखार आता है फेशल के लिए natural चीजों का इस्तमाल करना ज्यादा कारगर साबित होता है तीसरा नहाई दिन भर की थकान मिटानी है तो नहाई ये जरूर ऐसा करने से शरीर पर मौजूद गंदगी भी साफ हो जाएगी अगर रात को नहाना मुम्किन नहीं तो गरम पानी के तॉलिय को भिगो कर पूरे शरीर को अच्छे से पोंच लें चौथा तवचा को मौश्चराइज करें नहाने के बाद ना सिर्फ चहरे पर बलकी पूरे शरीर पर क्रीम, लोशन या नारियल तेल लगा कर उसे मौश्चराइज करें तॉचा की नमी कायम रखने के लिए ये जरूरी है होटों पर लिब बाम और चहरे पर नाइट क्रीम लगाएं पांचवा बालों में कंगी करें अगर आप चहती हैं कि आपके बाल लंबे हों तो रोज रात को सोने से पहले कंगी करके सोएं हो सकें तो हलकी चोटी बना लें, इससे बालों का जड़ना भी कम हो जाएगा दरसल बालों में कंगी करने से blood circulation बूस्ट होता है और जड़े मस्बूत होती है छठा आँखों को धोएं दिन भर की थकान हमारी आँखों को भी बोजहिल कर देती है ऐसे में बहतर होगा कि आप अपनी आँखों को अच्छी तरह से पानी से धोएं और उसके बाद ही सोने जाएं ऐसा करने से dark circles होनी की आशंका भी कम हो जाएगी साथवा ब्रश करें ये सला तो बचपन से दी जाती है कि रात को सोने से पहले अच्छे से ब्रश करना चाहिए सफेद और स्वस्थ दांतों के लिए और आपकी खुबसूरत स्माइल के लिए ये बहुत जरूरी है तो दोस्तों अगर आपको लगता है कि हमारे बताए गए नुस्खे अच्छे हैं और आपको फाइदा हो रहा है तो देखते रहिए और सबस्क्राइब कीजिए हमारा चैनल धन्यवाद